नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो लास्ट क्लास में हमने किसी समीसर संख्या का वर्गमूल कैसे फाइंड करते हैं इसके बारे में डिस्कशन किया था ना। तो उस पर एक एग्जाम्पल करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं अपन, नेक्स्ट टॉपिक करते हैं इसमें। तो एक एग्जाम्पल करें सभी। माना x plus iota y equals to under root में a minus iota b upon c minus iota d हो तो हो तो x square plus y square का होल स्क्वायर का मान ज्ञात करो, का मान होगा। ठीक है, यानी x प्लस आयोटा y के इक्वल हमें दिया हुआ है रूट में a minus iota b upon c minus iota d, तो हमें x square plus y square के होल स्क्वायर का मान ज्ञात करना है। आपके पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए में है a square plus b square upon c square plus d square. Option B दिया बच्चों under square plus d square, और जो ऑप्शन सी दिया हुआ है a square minus b square upon c square minus d square upon c square minus d square. और जो ऑप्शन डी दिया हुआ है उस पे आते हैं अपन कि a square plus b square upon c square plus d square का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये हमारे पास क्वेश्चन है कि x plus iota y equals to हमें ये वैल्यू दे रखी है और x square plus y square का होल स्क्वायर का मान ज्ञात करना है। तो सभी ट्राई करें। वर्गमूल फाइंड करना हमने सीखा था, मैंने बताया था लास्ट में हमने तीन मेथड किए थे उस दिन। तो तीनों मेथड में जो लास्ट में हमने मेथड किया था वो आपको ध्यान रखना है, उससे डायरेक्ट वर्गमूल कैसे फाइंड किया जाता है। ठीक है, <clears throat> यहाँ पे हमें करना है कि x plus iota y, तो x plus iota y equal क्या दे रखा है बच्चों, x प्लस आयोटा y के इक्वल हमें दिया हुआ है एंड रूट में a plus iota b, sorry a minus iota b upon c minus, ये दिया हुआ है, ठीक है? और हमें वैल्यू फाइंड करनी है x square plus y square के होल स्क्वायर की। तो अगर हम इसका कॉन्जुगेट लें x माइनस आयोटा वाई तो इसका कॉन्जुगेट क्या आ जाएगा अपने पास? यानी a plus iota b upon c plus iota d ये लिख सकते हैं। A x plus iota y a minus iota b upon c minus iota d का अंडरूट दिया हुआ है। इसका हमने कॉन्जुगेट लिख दिया, ठीक है? फिर अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर वाई और में x माइनस आयोटा वाई करेंगे और इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो अंडरूट में a माइनस आयोटा बी और इधर हो जाएगा अपने पास a प्लस आयोटा बी और अपॉन में क्या हो जाएगा बच्चों? C minus iota d upon c plus iota d. ये लिख सकते हैं, ठीक है? अब इसको अगर सिंप्लीफाई करते हैं तो इधर ये क्या बन जाएगा? X square plus y square plus y square बन जाएगा। और यहाँ देखें तो अंडरूट में यहाँ ऊपर a square plus b square बन गया और नीचे देखें c square plus d square, c square plus d square. अब इसका स्क्वायर की वैल्यू पूछी है तो इसके स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से? यानी x square plus y square का जो होल स्क्वायर है वो क्या आ जाएगा? इसका स्क्वायर कर देंगे तो अंडरूट हट जाएगा तो ये वैल्यू आ जाएगी अपने पास a square plus b square upon c square plus d square. तो ये वैल्यू क्या आ गई अपने पास? ऑप्शन ए। ठीक है, तो इस टाइप का क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, तो ध्यान रखें। ठीक है, और एक मेथड और भी था, या तो आप इसका दोनों तरफ अगर अपन मापांक लेते, मोड ले लेते तो मोड लेते उससे भी हो जाता, मॉडुलस वैल्यू से भी। कैसे करते उसमें? सेकंड मेथड क्या होता है कि x प्लस आयोटा वाई का मोड लेंगे तो इधर मोड हो जाएगा अंडरूट में a minus iota b upon c minus iota d, इसका मोड ले लेते। ठीक है, तो ये भी एक मेथड है करने का, इससे भी कर सकते हो, दोनों तरीकों से आप इसको सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, उसमें फिर क्या करोगे, यहाँ पे इसमें स्क्वायर कर दो दोनों साइड, यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं, अंडरूट में यानी mod of a minus iota b, इसका अंडरूट हो जाएगा और ये हो जाएगा सी माइनस अंडरूट में सी माइनस आयोटा डी का अंडरूट हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे हो जाएगा x प्लस आयोटा वाई, फिर दोनों तरफ स्क्वायर करो और इसका इस तरीके से भी आप वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो वैसे ये आसान था मेथड, मैंने ये ध्यान रखना आपको उसकी बजाय। उसमें फिर क्या करेंगे अपन, अगर इस मेथड से करना चाहेंगे तो यहाँ स्क्वायर कर दो, ये स्क्वायर करो अंडर रूट हट जाएगा, फिर मॉडुलस वैल्यू लोगे तो A square plus B square हो जाएगा, और यहाँ से क्या हो जाएगा सी स्क्वायर और प्लस डी स्क्वायर हो जाएगा, का अंडर रूट आएगा। तो फिर स्क्वायर करेंगे देन ये वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ क्या आएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो X square plus Y square आएगा, फिर स्क्वायर करेंगे तो X square plus Y square का होल स्क्वायर बन जाता है, तो देन यही वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो वो मेथड भी देख लें, लेकिन ये आसान था, ये मेथड करें आप। ठीक है, तो ये था किसी भी समिश्र संख्या का वर्गमूल कैसे फाइंड करते हैं, ये अपने लास्ट टॉपिक पढ़ा था। अब आप देखें कि किसी भी संख्या का घनमूल कैसे फाइंड करते हैं, तो नेक्स्ट हेडिंग डाल लें। तो नेक्स्ट हेडिंग डालें, समी इकाई के घनमूल, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, इकाई के घनमूल, इकाई के घनमूल यानी क्यूब रूट ऑफ यूनिटी। तो नेक्स्ट हेडिंग डालें, इकाई के घनमूल यानी क्यूब रूट ऑफ यूनिटी। ठीक है, तो यहाँ से भी देखो काफी सा एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कई बार वर्गमूल पूछ लिया जाता है या कई बार इकाई का घनमूल यानी इस पे भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसको भी देखते हैं, इसमें क्या-क्या प्रॉपर्टीज अपन को ध्यान रखनी है। यहाँ से भी जो क्वेश्चन बनता है बहुत आसान क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो लिखें इसको, <clears throat> इकाई के घनमूल। तो इकाई के घनमूल कैसे फाइंड करेंगे, यानी हमें क्या फाइंड करना है, वन की power one by three, one की पावर वन बाई थ्री। तो हमने मान लेते हैं कि जो इकाई के घनमूल है यानी x equals to one to the power one by three. ठीक है, ये मान लेते हैं अपन। इकाई के घनमूल फाइंड करने हैं तो वन की power one by three find करनी है, इसकी वैल्यू क्या क्या आएगी। ठीक है, तो यानी इसको मैंने x एज्यूम कर लिया, तो अगर दोनों तरफ क्यूब करें तो यहाँ से x क्यूब इक्वल्स टू क्या आ जाएगा बच्चों, वन, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, x cube minus one equals to zero आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, x square, sorry x minus one, और ये आ जाएगा x square plus x plus one equals to zero. ये लिख सकते हैं इसको, यानी x माइनस वन इंटू में x square plus x plus one equals to zero हो जाएगा। तो यानी एक तो इसका मूल क्या आ गया, x इक्वल्स टू वन आ गया, यानी इसको x इक्वल्स टू वन, और इसको जब सिंप्लीफाई टू। श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगा सकते हैं यहाँ पे। तो ये माइनस यानी minus one plus minus under root में बी स्क्वायर बी स्क्वायर का मतलब एक्स का कोफिशिएंट क्या है? वन तो वन माइनस फोर ए का मीनिंग क्या हो गया? One into C one A का मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हो गया और सी यहाँ पे वन दिया हुआ है कांस्टेंट टर्म हो गई। और फिर डिवाइडेड बाई क्या रहता है इसमें? टू इंटू ए ए क्या है? वन है। ये लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसको अगर हम सिंप्लीफाई करें, इसको सिंप्लीफाई करें तो क्या आएगा? X इक्वल्स टू वन आ गया और यहाँ से देखें x equals to minus one और प्लस माइनस, यहाँ देखो वन माइनस फोर का मतलब हो गया माइनस थ्री तो इसको मैं लिख सकता हूँ under root three iota under root three iota upon two under root three iota upon two तो यानी यहाँ से हमारे पास x एक तो आ गया वन और एक वैल्यू लिखे minus one plus under root three iota by two और एक वैल्यू हो गई minus one minus under root three iota by two. तो यानी कि इकाई के घनमूल हमारे पास क्या है? X इक्वल्स टू वन और minus one plus under root three iota by two और minus one minus under root three iota by two. तो हमारे पास जो इकाई के घनमूल हैं वो आगे वन और minus one by minus one plus under root three iota by two minus one minus under root three iota by two. तो यानी इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, जो इकाई के घनमूल है वन आ गया और इसको minus one by two plus under root three by two iota और ये हो गया हमारे पास minus one by two minus under root three by two iota. तो ये हमारे पास तीन इकाई के घनमूल मिल गए। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, कुछ नहीं किया हमने, वन की power one by three equal x माना, x cube equals to one आ गया, तो इसके सॉल्यूशन आगे क्या है, एक्स माइनस वन और एक x square plus x plus one. Then इसके हमारे पास रूट फाइंड करने हो तो वो कैसे फाइंड कर सकते हैं हम, श्रीधराचार्य इस फॉर्मूले से। तो ये तीन रूट आ गए इसके। तो ये है तीन इकाई के घनमूल, ये क्या है, तीन इकाई के घनमूल हैं। ठीक है बच्चों, तो ये इकाई के घनमूल आ गए यानी one to the power one by three के। अब हम क्या करते हैं कि हमारे पास एक तो रूट आ गया वन और जो दूसरा रूट है माइनस वन बाई टू और plus under root three by two iota. अगर मैं इसको ओमेगा you assume कर लेता हूँ यानी minus one by two plus under root three by two iota, ये मान लेते हैं ओमेगा के इक्वल है। और अगर ये ओमेगा के इक्वल है तो इसका स्क्वायर करेंगे तो minus one by two plus under root three by two iota का होल स्क्वायर, ये किसके इक्वल हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर के। अब जब इसका स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर करेंगे तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, यानी माइनस का वन बाई टू, इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस वन बाई टू और माइनस का under root three by two iota. आप चेक कर सकते हैं इसका स्क्वायर करके, देखो यहाँ से क्या आएगा, इसका स्क्वायर कर लेते हैं यहाँ पे, ये आएगा वन बाई फोर प्लस यहाँ से क्या आ जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस का थ्री बाई फोर ये आ जाएगा, माइनस का थ्री बाई फोर और फिर आ जाएगा माइनस का टू इंटू में वन बाई टू इंटू में under root three by two iota. ये लिख सकते हैं इसको। तो यहाँ से सिंप्लीफाई करेंगे तो देखो क्या आ गया, यहाँ से माइनस का वन बाई टू और ये कैंसिल हो गया, यहाँ से क्या आएगा माइनस का under root three by two iota और इसको मैंने नाम दे दिया, क्या हो गया ओमेगा स्क्वायर। तो यानी ये जो हमारे पास जो इकाई के घनमूल आए हैं, इनको हम या तो one minus one by two plus under root three by two iota या minus one by two minus under root three by two iota भी लिख सकते हैं, या फिर इसके जो इकाई के घनमूल हैं उनको हम किस फॉर्मेट में लिख सकते हैं, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर। तो ओमेगा की वैल्यू क्या हो गई, minus one by two plus under root three by two iota, और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी बच्चों यहाँ पे, minus one by two minus under root three by two iota. ये ऐसे फाइंड कर सकते हैं कि अगर हम इसको ओमेगा एज्यूम करते हैं तो ओमेगा स्क्वायर क्या आ गया, minus one by two minus under root three by two iota. ठीक है, तो इकाई के घनमूल ये लिखें या ये लिखें, एक ही बात है। तो सबसे पहले हमें इकाई के घनमूल फाइंड कर लिए वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर। तो यहाँ तक लिख लो सभी, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर, और जहाँ ओमेगा की वैल्यू क्या है वो हमने फाइंड कर ली, और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू भी हमारे पास आ गई। ठीक है, <coughs> यहाँ तक लिखो सभी। अब देखो ये आगे इकाई के घनमूल, ये हमें फाइंड करना था, ये हमने फाइंड कर लिए। इनको अलग से रखें और ये ध्यान भी रखने, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा की वैल्यू क्या होती है और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है। ठीक है, तो यानी अभी हमने क्या फाइंड किया है, इकाई के घनमूल जो हमारे पास आ गए वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर, या फिर इसको हम लिख सकते हैं और <coughs> minus one by two plus under root three by two iota, और यहाँ पे minus one by two minus under root three by two iota. ये आगे हमारे पास इकाई के घनमूल। ठीक है, अब हमें क्या करना है, जैसे ओमेगा इक्वल क्या है बच्चों, ओमेगा इक्वल है minus one by two plus under root three by two iota. ठीक है, ये रूट दिया हुआ है, इसको हम अगर ध्रुवीय रूप में लिखना चाहें तो ध्रुवीय रूप में लिखेंगे तो क्या आ जाएगा ओमेगा, इसको ध्रुवीय रूप में लिखें तो आर हमारे पास क्या आएगा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर का रूट आता है, तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, यानी आर अगर हम फाइंड करते हैं तो याद होगा आपको x square plus y square, क्योंकि ध्रुवीय रूप में कैसे लिखते हैं, r cos theta plus iota ये लिखते हैं ध्रुवीय रूप में। थीटा फाइंड करेंगे तो tan inverse y by x आ जाएगा, यानी जो भी हमारा आर्ग्यूमेंट होगा वो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट फाइंड करना है और आर हम यहाँ से फाइंड कर लेंगे। तो आर फाइंड करेंगे तो क्या आ रहा है देखो, वन आ जाएगा, यानी ये वन बाई फोर बनेगा और यहाँ से थ्री बाई फोर बनेगा। तो ये आ गया वन। तो आर की वैल्यू क्या होगी? वन होगी। अब हमें फाइंड करना है थीटा। तो थीटा हमारे पास क्या होता है? Tan inverse y by x, ये फाइंड करते हैं, या फिर हमें पहले mod of y by x, क्योंकि हमें फाइंड करना है प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट। तो थीटा ये हो गया, लेकिन ये देखो जो हमने पास जो रूट है वो किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, यानी x क्या है, नेगेटिव एक्स एक्सिस है, और जो जो काल्पनिक भाग है वो पॉजिटिव यानी कि वाई एक्सिस पे, तो पॉजिटिव वाई एक्सिस पे तो यानी सेकंड क्वाड्रेंट में हो गया। और सेकंड क्वाड्रेंट में हमें पता है प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट होता है वो पाई माइनस थीटा होता है। याद करो, पाई माइनस थीटा होता है कि नहीं होता है? Principal argument pi minus theta होता है। पहले थीटा फाइंड कर लो तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स वाई का मीनिंग क्या हो गया, under root three by two, और इसका मीनिंग हो गया one by two, minus one by two, तो मोड लेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो tan inverse under root three आ जाएगा, और tan inverse under root three का मीनिंग क्या हो गया, tan inverse under root three की वैल्यू है, तो ये हो गया pi by six, pi by three, sorry pi by three. तो थीटा है वो पाई बाई थ्री आ गया, तो जो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट है वो पाई माइनस थीटा है, तो pi minus pi by three, तो ये बन गया two pi by three, two pi by three. तो इसका मतलब जो हमारे पास ओमेगा है उसको हम इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, आर वन दिया हुआ है, थीटा की वैल्यू रख देते हैं, यानी कोस थीटा, थीटा का मतलब two pi by three plus iota sine two pi by three. अब देखो ओमेगा भी लिख सकते हैं इसको, minus one by two plus under root three by two iota भी लिख सकते हैं, या अगर ध्रुवीय रूप में लिखेंगे तो cos two pi by three plus iota sine two pi by three भी लिख सकते हैं। तो ये तीन फॉर्म होगी, इसको ध्यान रखने के लिए आपको जो मर्जी आप ध्यान रखें इसको, ठीक है। तो ये हम वही है प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट हमें पता है, ये जो आपके पास कॉम्प्लेक्स नंबर है ये कहाँ लाई कर रहा है, सेकेंड क्वाड्रेंट में। और सेकेंड क्वाड्रेंट में आप ध्यान दो कि जो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट होता है वो पाई माइनस थीटा होता है। क्या होता है, पाई माइनस थीटा। और वहां थीटा कैसे फाइंड करते हैं, tan inverse mod of y by x से, ठीक है। अब देखो <coughs> ये हो गया इसका ध्रुवीय रूप ओमेगा का। ओमेगा स्क्वायर का ध्रुवीय लिखेंगे तो ओमेगा स्क्वायर क्या होता है, minus one by two minus under root three by two iota, ये लिखेंगे। और यहां से हमारे पास ओमेगा स्क्वायर को अगर ध्रुवीय रूप में लिखेंगे तो यहाँ आर फिर वन आएगा, आर फाइंड करोगे तो वन आ जाएगा। तो थीटा क्या आएगा यहाँ पे देखो, थीटा हमारे पास ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, थर्ड क्वाड्रेंट में। और थर्ड क्वाड्रेंट में हमें पता है कि जो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट है वो क्या हो जाएगा, थीटा माइनस पाई हो जाएगा। प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट है वो थीटा माइनस पाई हो जाएगा। और थीटा माइनस पाई होने का मतलब क्या है, थीटा भी हमने फाइंड किया था सेम आएगा, तो pi by three minus pi, इसको हम क्या लिख सकते हैं बच्चों? Minus two pi by three, minus two pi by three. अब या तो इसको minus two pi by three लिखो, या फिर हम क्या करें, इसमें टू पाई ऐड कर दो। तो टू पाई ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा, क्योंकि इसकी वैल्यू जो है वो क्या है, टू पाई ऐड करेंगे तो minus two pi by three ये आ जाएगा, तो फोर पाई बाई थ्री लिख दो, फोर पाई बाई थ्री। मैंने बताया था ना कि अगर मान लो अपने पास एंगल है वो <coughs> या तो minus two pi by three लिखो तो minus two pi by three लिख दो, लेकिन minus two pi by three को अपन मैंने बताया था कि प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट लिखना है तो उसमें टू पाई ऐड करके भी लिख सकते हो, जो आपकी मर्जी एंगल लिखना चाहो, ठीक है। तो वो भी हो जाएगा, यहाँ minus two pi by three करोगे तो वो भी सही है, और अगर हम इसको माइनस को हटाना चाहें तो टू पाई ऐड करके हटा दो। याद है सबको एंगल कैसे फाइंड करते हैं? तो ये क्या बन जाएगा, यहाँ से सिक्स और माइनस टू पाई यानी फोर पाई बाई थ्री, तो इसका ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू जो आएगी cos four pi by three plus iota sine pi by four pi by three, ये लिखो, या फिर ओमेगा स्क्वायर क्या लिख सकते हैं अपन, cos two pi by three plus iota sine two pi by minus का आएगा तो यहाँ माइनस लगा देना, वो भी ठीक है। दोनों पोलर फॉर्म होती हैं, जो आपको लिखना चाहो लिख सकते हो इसमें, ठीक है, जो मर्जी है। ये लिख लेना, कंफ्यूज नहीं होना है। एक तो ये लिख सकते हैं, और किसी को अगर सेम यही लिखना है तो वो भी गलत नहीं है। मैंने बताया था ना, एंगल अगर वो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट लिखता है देन ठीक है, अगर आपके प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट नहीं लिख रहा है तो इसको ये भी लिख सकते हो, और करके लिख लेना, कंफ्यूज नहीं होना है। यानी cos two pi by three minus का आता है इसमें, यानी कोस माइनस का two pi by three plus iota sine minus का टू पाई बाई थ्री, ये भी लिख सकते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि सर कब क्या, कुछ नहीं है, पहले आप प्रिंसिपल आर्गुमेंट निकाल लो, अब उसमें टू पाई ऐड करके लिखो या कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। कई बार माइनस टू पाई ऐड कर दो उसमें, कई बार टू पाई ऐड कर दो, क्योंकि मैंने बताया था ना जनरल आर्ग्यूमेंट यानी जो व्यापक कोणांक होता है उसमें टू पाई ऐड करो, एंगल चेंज जो होता रहेगा और वो सेम चीज रहती है, यानी वापस घूम के वहीं आ जाते हैं अपन। ये भी लिख सकते थे, या फिर अब इसको टू पाई बाई थ्री हो जाएगा और यहाँ माइनस बाहर आएगा तो माइनस आयोटा साइन। तो अब देख लेना वो एग्जाम में कौन सा ऑप्शन लिखता है, वो उसकी मर्जी है। तो ये भी है, और ओमेगा स्क्वायर को अगर वो आपसे पूछा जाए ओमेगा स्क्वायर को किस रूप में लिखो, ध्रुवीय रूप में, तो ये भी लिख सकते हो और ये भी लिख सकते हो। और ओमेगा क्या आ गया, two pi by three plus iota sine two pi by three, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले हमने इकाई के घनमूल फाइंड किए। वो क्या है, One minus one by two plus under root three by two iota और minus one by two minus under root three by two iota. ये आगे इसको हमने ओमेगा नाम दिया तो वो ओमेगा स्क्वायर हो गया, तो वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर हमारे घनमूल आ गए। फिर हमने इनको ध्रुवीय रूप में लिख लिया तो इसका ध्रुवीय रूप ये बन गया और ओमेगा स्क्वायर के ध्रुवीय रूप ये भी लिख सकते हो और ये भी लिख सकते हो। समझ आ गया ऐसा क्यों कर सकते हैं? ठीक है, क्योंकि देखो ये फोर पाई बाई थ्री है तो ये वैसे इसमें four pi by three angle जो आएगा वो पाई से बड़ा आ रहा है, तो पाई से बड़ा आ रहा है तो अपन मैंने क्या कहा था, अब ये प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट नहीं है, अब ये जनरल आर्ग्यूमेंट में भी लिख सकते हो आप, फिर टू पाई ऐड करके इसमें एंगल चेंज कर सकते हो, फिर टू पाई ऐड करके एंगल चेंज कर सकते हो, तो एंगल कुछ भी लिख सकते हो। तो देख लेना एग्जाम में कौन सा फॉर्म दिया होता है, उसके हिसाब से आपको देखना है, है ना। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी, बुकों में ये चीजें लिखी हुई नहीं होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट लिखो इसमें। तो ये थे हमारे इकाई के घनमूल। तो वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर और इनके ध्रुवीय रूप भी हमने लिख लिए। अभी तक जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है वो क्या क्या आ गई, इकाई के घनमूल और इनकी वैल्यू ओमेगा ओमेगा स्क्वायर की और इनको ध्रुवीय रूप में कैसे लिखा जाता है। ये भी एग्जाम के क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, अब हम लिखते हैं इसके कुछ गुणधर्म हैं, यानी कि जो इकाई के घनमूल है इसके गुणधर्म क्या होंगे। तो नेक्स्ट हेडिंग गुणधर्म लिखें। नेक्स्ट हेडिंग गुणधर्म। इकाई के घनमूल के गुणधर्म में फाइंड करने हैं। तो अभी हमने देखा कि इकाई के घनमूल हमने फाइंड किया तो x इक्वल्स टू वन की पावर वन बाई थ्री ये लिखा था हमने। ठीक है, तो यहाँ से हमने निकाला x cube equals to one हो जाता है। फिर हमने देखा x cube minus one equals to zero हो जाता है, यह भी लिखा हमने। फिर इसके जो रूट आए बच्चों x माइनस वन और यहाँ से x square plus x plus one equals to zero ये आ गया था। और हमें पता है जो ओमेगा है, ओमेगा समीकरण x square plus x plus one equals to zero का मूल है, अभी हमने फाइंड किया था। और अगर ये इसका मूल है तो उसको सेटिस्फाई करेगा। अगर ओमेगा समीकरण x square plus x plus one का अगर मूल है, अभी हमने देखा ना, क्योंकि ये रूट इसी के निकाले थे, इसको हमने में ओमेगा नाम दिया तो ओमेगा इसका रूट है। और अगर ये इस समीकरण का रूट है, मूल है, तो ये इसको सेटिस्फाई करेगा। तो यानी यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, omega square plus omega plus one equals to क्या होता है बच्चों, जीरो होता है। ठीक है, यानी omega square plus omega plus one equals to क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, omega square plus omega plus one equals to क्या होता है, जीरो होता है। तो अगर ऐसा है तो इस समीकरण को अगर मैं ओमेगा से मल्टीप्लाई कर दूँ, इस समीकरण को अगर ओमेगा से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा? Omega cube plus omega square plus omega equals to क्या आ जाएगा? ज़ीरो। और ओमेगा स्क्वायर प्लस ओमेगा की वैल्यू क्या है? माइनस वन है तो यहाँ रख देंगे। तो omega cube minus one equals to zero तो ओमेगा क्यूब इक्वल्स टू क्या आ गया? वन। एक ये इंफॉर्मेशन आ गई हमारे पास। तो यानी जो हमने इकाई के घनमूल फाइंड किए थे, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर, फिर इनका ध्रुवीय रूप लिख लिया था हमने क्या क्या होता है। फिर कि omega square plus omega plus one equals to zero होता है तो एक ये हमारे पास इंफॉर्मेशन आ गई और एक इंफॉर्मेशन हो गई कि ओमेगा क्यूब इक्वल्स टू हमेशा क्या आता है, वन आता है। ठीक है तो ये सारी इंफॉर्मेशन हम इकट्ठी कर रहे हैं साथ साथ में कि ओमेगा क्यूब इक्वल्स टू क्या आएगा, वन आ जाएगा और omega square plus omega plus one equals to क्या होता है, ज़ीरो होता है, जहाँ ओमेगा क्या है, <coughs> इकाई का घनमूल है। ठीक है तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमने लिखी है। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी इनकी लिखते हैं तो इसका मतलब ओमेगा क्यूब है वो हमेशा क्या देता है, वन देता है। तो इसकी कोई भी पावर एन करेंगे, यानी ओमेगा क्यूब अगर वन देता है तो इसकी कोई भी पावर एन करेंगे तो ये क्या देगा, हमेशा वन देगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिखें कि यदि ओमेगा समिश्र संख्या का इकाई घनमूल है, तो फ़र्स्ट यहाँ से हमने फाइंड कर लिया omega square plus omega plus one equals to zero होता है। सेकेंड हमने प्रूफ कर लिया कि ओमेगा क्यूब इक्वल्स टू क्या होता है, वन होता है। ओमेगा क्यूब इक्वल्स टू क्या होता है, वन होता है। तो थर्ड प्रॉपर्टी लिखें कि जो ओमेगा स्क्वायर इक्वल्स टू क्या होता है, ओमेगा स्क्वायर इक्वल्स टू क्या होता है, ओमेगा स्क्वायर, यानी कि हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, देखो omega square plus omega plus one equals to zero होता है, omega cube equals to one हो गया, और यहाँ से हमें पता है कि ओमेगा क्यूब माइनस वन, या हम ये कहें कि one into omega into omega square अगर हम फाइंड करते हैं तो क्या आएगा, ये वैल्यू क्या आएगी, वन आ जाएगी। One into omega into omega square ये वन आएगा, कैसे, क्योंकि ओमेगा इंटू ओमेगा स्क्वायर यानी ओमेगा क्यूब है, वो क्या दिया हुआ वन, तो ये वन के इक्वल, तो इनका तीनों का प्रोडक्ट है वो क्या आना चाहिए, वन आ जाएगा। ऐसे ही अपन नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिख सकते हैं फोर, कि ओमेगा का होल स्क्वायर करो या वो किसके इक्वल आता है, ओमेगा स्क्वायर के इक्वल आता है, अभी हमने देखा था। ओमेगा का होल स्क्वायर करेंगे वो किसके इक्वल आता है, ओमेगा स्क्वायर के इक्वल आता है, तो ये नेक्स्ट प्रॉपर्टी होगी।
नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिखो, omega bar, next property five number, omega bar है वो ओमेगा स्क्वायर के इक्वल होता है। चेक कर सकते हैं इसमें, ये सारी प्रॉपर्टी याद करने की जरूरत नहीं है, हमने सारी फाइंड की है। अब देखो वो कह रहा है ओमेगा बार यानी ओमेगा कॉन्जुगेट निकालना है, तो ओमेगा अभी क्या था, ओमेगा का कॉन्जुगेट फाइंड करना है बच्चों। तो ओमेगा क्या था, minus one by two plus under root three by two iota. इसका कॉन्जुगेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, minus one by two minus under root three by two iota. और ये वैल्यू किसकी है, ओमेगा स्क्वायर की। तो ओमेगा का कॉन्जुगेट है वो किसके इक्वल होता है, ओमेगा स्क्वायर के इक्वल होता है। ये इंफॉर्मेशन हम यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है। और ओमेगा स्क्वायर का अगर हम कॉन्जुगेट लेंगे वो क्या हो जाएगा, ओमेगा के इक्वल हो जाएगा। तो यहीं से हम क्या लिख सकते हैं, नेक्स्ट प्रॉपर्टी सिक्स, कि अगर हम ओमेगा स्क्वायर का कॉन्जुगेट लेते हैं तो ओमेगा स्क्वायर का मीनिंग क्या है, minus one by two minus under root three by two iota, ये लिखते हैं ओमेगा स्क्वायर। तो अगर ओमेगा स्क्वायर का कॉन्जुगेट तो ये होगा minus one by two plus under root three by two iota, ये लिख सकते हैं। और ये किसकी वैल्यू होती है, ओमेगा स्क्वायर का कॉन्जुगेट, ये लिख सकते हैं। और ये ओमेगा की वैल्यू होती है, तो ये ओमेगा के इक्वल आ गया, ये ओमेगा के इक्वल आ गया। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है सारी, आप इन्हीं से फाइंड कर सकते हैं। तो हमारे पास सबसे पहले इकाई के तीन घनमूल फाइंड किए, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर, इनकी वैल्यू, फिर इनको ध्रुवीय रूप में लिखा, फिर हमने इनकी कुछ प्रॉपर्टी फाइंड की जो हमारे पास ये इंफॉर्मेशन आ गई, ठीक है। अब कुछ और नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिखते हैं। तो यहाँ हो गया ओमेगा स्क्वायर का कॉन्जुगेट है वो ओमेगा के इक्वल होता है और ओमेगा कॉन्जुगेट है वो ओमेगा स्क्वायर के इक्वल लिखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिखो, ओमेगा का इनवर्स है वो किसके इक्वल आएगा। अगर हम ओमेगा का इनवर्स फाइंड करें <coughs> और हमें पता है यहाँ से अगर हम ओमेगा स्क्वायर का होल स्क्वायर करते हैं तो ये आ जाएगा ओमेगा की पावर फोर, इसको हम लिख सकते हैं ओमेगा क्यूब इंटू ओमेगा, ये वन हो गया तो ओमेगा के इक्वल, तो ओमेगा की पावर फोर है वो ओमेगा के इक्वल आ जाएगा। ऐसे हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी का लिखना चाहें, ओमेगा इनवर्स कैसे फाइंड करेंगे, ओमेगा इनवर्स वैसे हमें पता है ओमेगा क्यूब इक्वल्स टू क्या होता है, वन होता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो भी डाल लें इसको, और omega into omega square equals to one है, तो यहाँ से ओमेगा इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, या फिर हमें ओमेगा इनवर्स फाइंड करना है, ओमेगा इनवर्स फाइंड करना है, तो यानी कि हमें फाइंड करना है वन बाई ओमेगा की वैल्यू। तो वन बाई ओमेगा की वैल्यू किसके इक्वल होगी, क्योंकि हम जानते हैं ओमेगा स्क्वायर into omega equals to one होता है तो वन बाई ओमेगा है वो ओमेगा स्क्वायर के इक्वल आती है। तो यानी हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं कि ओमेगा है वो वन अपॉन ओमेगा के इक्वल होता है और वन अपॉन ओमेगा है वो ओमेगा स्क्वायर के इक्वल होता है। तो ओमेगा का इनवर्स जो आएगा बच्चों, ओमेगा का जो इनवर्स है वो ओमेगा स्क्वायर बन जाएगा। ठीक है? क्योंकि ओमेगा इंटू ओमेगा स्क्वायर वो वन होता है, ओमेगा क्यूब भी लिखा हुआ है तो वन बाई ओमेगा है वो ओमेगा स्क्वायर बन गया। और वन बाई ओमेगा क्या होता है? ओमेगा इनवर्स होता है। ऐसे अगर ओमेगा स्क्वायर का इनवर्स लिखेंगे तो क्या हो जाएगा? ओमेगा हो जाएगा। तो ओमेगा स्क्वायर का इनवर्स करेंगे वो क्या हो जाएगा? ओमेगा हो जाएगा। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ आप लिख सकते हैं। ठीक है? तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि जो ओमेगा स्क्वायर है, इसका जो इनवर्स होता है वो ओमेगा के इक्वल होता है। तो ये बेसिक प्रॉपर्टी है, आप डायरेक्ट इनसे फाइंड कर सकते हैं। ठीक है? तो ये इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। अगर ओमेगा सम्मिश्र संख्या का इकाई घनमूल है तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ आप अपने आप लिख सकते हैं। ठीक है? यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ठीक है? तो इसमें जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी थी वो क्या थी बच्चों? कि जो one plus omega plus omega square equals to one होता है और omega cube equals to one होता है। ये सारी प्रॉपर्टी में होना चाहिए। ठीक है? उन्हीं से हमने सारी प्रॉपर्टी डेवलप की है सारी। ठीक है? अब देखो, हमें इंफॉर्मेशन क्या दे रखी है कि ओमेगा नेक्स्ट प्रॉपर्टी डाल लेना, omega cube equals to one दे रखा है। अगर मैं इसकी कोई भी पावर करता हूँ, ओमेगा क्यूब की पावर एन, वो क्या आएगा? वन की पावर एन, और वो वन हो गया। तो यहाँ से हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन आ गई कि ओमेगा की पावर थ्री एन, वो क्या आएगा हमेशा वन। तो अगर ओमेगा की पावर अगर थ्री के मल्टीपल में है, ओमेगा की अगर कोई भी पावर है और वो थ्री के मल्टीपल में है, तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या हो जाएगी? वन हो जाएगी। इसकी वैल्यू हमेशा क्या हो जाएगी? वन हो जाएगी। तो ये भी नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिख लेना कि ओमेगा की पावर अगर थ्री के मल्टीपल में है तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या आएगी बच्चों? वन आएगी। इसका मतलब क्या है? एग्जाम्पल के लिए यहाँ से जैसे मान लो ओमेगा की पावर थ्री है वो वन होता है, ओमेगा की पावर सिक्स है वो भी वन हो जाएगा, ओमेगा की पावर नाइन है वो भी वन हो जाएगा, सो ऑन। यानी जो ओमेगा की पावर थ्री के मल्टीपल में आएँगी तो उनकी वैल्यू हमेशा क्या रहेगी? वन रहेगी। ये यहाँ से लिख सकते हैं, एन की वैल्यू रखो, चेंज करो, देन ओमेगा की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो जब भी ओमेगा की पावर जो है वो थ्री के मल्टीपल में है तो इसका मतलब उसकी वैल्यू हमेशा क्या आने वाली है? वन आएगी। उसकी वैल्यू हमेशा क्या आने वाली है? वन आएगी। ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी सारी ऐड कर लो, इन्हीं पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, आसान आसान क्वेश्चन रहते हैं, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब अगर हम ओमेगा की power three n equals to one दे रहे हैं तो और ओमेगा की power three n plus one अगर लें ओमेगा की power three n plus one लें तो वो क्या आएगा? इसको हम क्या लिख सकते हैं? ओमेगा की पावर थ्री एन और इन टू में ओमेगा लिख सकते हैं। तो ये क्या बन गया? वन और ये आ गया ओमेगा। तो ओमेगा की power three n plus one है, वो ओमेगा की इक्वल आता है। और अगर नेक्स्ट हम फाइंड करें ओमेगा की power three n plus two, omega की power three n plus two तो ओमेगा की power three n plus two क्या आएगी बच्चों यहाँ से? ओमेगा की पावर थ्री एन और इन टू में ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा की पावर थ्री एन है वो वन हो गया तो ये ओमेगा स्क्वायर। तो यानी ओमेगा की पावर अगर थ्री के मल्टीपल में है तो उसकी वैल्यू तो वन हो जाएगी, और ओमेगा की power three n plus one है वो ओमेगा के इक्वल हो जाएगा, और ओमेगा की power three n plus two है वो ओमेगा स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ से एक और प्रॉपर्टी बना, ये सारी प्रॉपर्टीज हैं, लिखते रहना अपने आप, जो भी नंबर है नेक्स्ट नंबर इनका, कि ओमेगा की पावर थ्री एन है वो वन होता है, ओमेगा की power three n plus one है वो ओमेगा हो जाएगा, ओमेगा की power three n plus two है वो ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा। अगर मैं इन तीनों को ऐड करता हूँ, यानी ओमेगा की power three n plus omega की power three n plus one और प्लस ओमेगा की power three n plus two, three n plus two, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों यहाँ से? ओमेगा का पावर थ्री एन है, इसकी वैल्यू वन है, प्लस ओमेगा की power three n plus one है, इसकी वैल्यू क्या है? ओमेगा दे रखी है, प्लस ओमेगा की power three n plus two है, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है? ओमेगा स्क्वायर, और इसकी वैल्यू क्या होती है बच्चों? ज़ीरो। तो यहाँ से एक नया रिज़ल्ट आ गया, ओमेगा की power three n plus omega की power three n plus one plus omega की power three n plus two, इसकी वैल्यू क्या आती है? ज़ीरो। तो यहाँ से हम ये भी तो कह सकते हैं, मान लो जो थ्री एन है इसको मैंने कोई एम नाम दे दिया, यानी नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम बनाना चाहें तो यहाँ से, तो ओमेगा की पावर थ्री एन है वो हमेशा वन आते हैं, थ्री के मल्टीपल में होगी वो हमेशा वन आएगा। तो यहाँ से देखो अगर मैं ओमेगा की पावर एम प्लस ओमेगा की power m plus one plus omega की पावर एम प्लस टू करता हूं तो ये ज़ीरो आ रहा है, और जहां ओमेगा एम इक्वल्स टू क्या है बच्चों? थ्री एम है, एम इक्वल्स टू क्या है? थ्री एन है, ये तो है इंफॉर्मेशन हमारे पास। तो एम को अगर मैं थ्री एन मान लिया मैंने, तो ओमेगा की power m plus omega omega की power m plus one plus omega की पावर एम प्लस टू, तो यानी ओमेगा की तीन क्रमागत घातों का जो योग है वो क्या आ रहा है? ज़ीरो आ रहा है। ओमेगा की तीन क्रमागत घातों का योग क्या आता है? हमेशा ज़ीरो आता है। तो एक नया रिजल्ट लिख सकते हो कि ओमेगा की तीन क्रमागत घातों का योग सदैव शून्य होता है। ओमेगा की तीन क्रमागत घातों का योग सदैव क्या होता है? शून्य होता है। ठीक है, ऐसे और अगर इसको इस तरीके से प्रूफ कर लो या फिर हम इसको ऐसे भी प्रूफ कर सकते हैं, ओमेगा की पावर एम, ओमेगा की power m plus one, omega की पावर एम प्लस टू, ये क्रमागत घात है।
हाँ या ना? तो इनमें से ओमेगा की पावर एम कॉमन ले लो तो ये one plus omega plus omega square ही बनना है, और इसकी वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो तो ये आ गया ज़ीरो। ऐसे ही प्रूफ कर सकते हो। इससे भी प्रूफ हो जाएगा या इससे भी प्रूफ कर सकते हो कि ओमेगा की तीन क्रमागत घातों का योग सदैव क्या होता है? शून्य होता है, या फिर ओमेगा की power three n plus omega की power three n plus one plus omega की power three n plus two, इसकी वैल्यू भी हमेशा क्या आती है? ज़ीरो आती है। ठीक है? तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, इनमें याद करने की ज़रूरत नहीं है, एक भी प्रॉपर्टी सारी हम वन बाई वन प्रूफ कर रहे हैं। जो मेन चीज़ें हैं, एक तो हमारे पास इसके क्यूब, जो भी इकाई घनमूल है वो याद रखने कौन कौन से हैं, ओमेगा की वैल्यू, फिर इनका ध्रुवीय रूप पूछा जा सकता है, फिर इन पे जो one plus omega plus omega square equals to zero होता है और omega cube equals to one होता है। ये सारी प्रॉपर्टीज़ है वो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बाकी सारी इन्हीं से अपन फाइंड कर रहे हैं। और यहाँ से कि ओमेगा की पावर अगर थ्री के मल्टीपल में है तो वो हमेशा वन देता है। और नेक्स्ट यहाँ से अभी क्या हो गया कि ओमेगा की पावर अगर तीन, ओमेगा अगर तीन क्रमागत घातों का योग है तो वो हमेशा क्या होता है बच्चों, शून्य होता है। ठीक है, तो यहाँ तक अभी तक हमने इतनी प्रॉपर्टी इसकी फाइंड की हैं। ठीक है, तो इनको लिख लो सभी वन बाय वन। ये थी हमारे पास ओमेगा यानी जो इकाई घनमूल है उसकी कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज, यानी ओमेगा की तीन क्रमागत घातों का जो योग है वो हमेशा क्या होता है बच्चों, सदैव शून्य होता है। हमेशा क्या होता है, शून्य होता है। लिख लें इनको। तो तीन क्रमागत घातों का योग सदैव क्या होता है, शून्य होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट लिखें जो भी प्रॉपर्टी है कि वन की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन की वैल्यू क्या आएगी। One plus one to the power n plus omega की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, ये हमें फाइंड करना है। और एन कोई भी इंटीजर हो सकता है। फाइंड करो इसको। वन, अब देखो इसको अगर अपन एग्जाम्पल से करें तो क्या आ रहा है, अगर एन को वन रखता हूँ, वन रखेंगे तो ये one plus omega plus omega square, ये क्या देता है, ज़ीरो। एन को मैं टू रखता हूँ तो एन को टू रखेंगे तो वन का square plus omega square plus omega की पावर फोर ये लिखेंगे, और ये वैल्यू होती है वन प्लस ओमेगा स्क्वायर, और ओमेगा की पावर फोर हमें पता है अभी हमने फाइंड की थी ओमेगा होती है, ये फिर ज़ीरो आ गई। फिर अगर हम एन इक्वल्स टू थ्री रखें तो एन इक्वल्स टू थ्री रखेंगे तो one to the power three plus omega की पावर थ्री प्लस ओमेगा की पावर सिक्स, ये क्या आएगा, one plus one plus one, ये वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई।
वन प्लस वन, क्योंकि मैंने बताया था ओमेगा की अगर कोई घात है और वो थ्री के मल्टीपल में है तो उनकी वैल्यू हमेशा वन होती है। तो ओमेगा की पावर थ्री वन हो गया, ओमेगा की पावर सिक्स है वो भी वन हो गया, तो ये वैल्यू आ गई थ्री। तो यहाँ हम रिजल्ट बनाएँगे इसको, फिर जनरल प्रूफ भी कर सकते हैं। कैसे कि इसकी जो वैल्यू है one to the power n plus omega की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन, ये वैल्यू जीरो होती है या थ्री होती है कब, जब एन या हम कहें ओमेगा, हम कहें हाँ एन है वो थ्री का गुणज होना चाहिए, यानी जो एन है यदि एन, तो अगर एन थ्री का गुणज है तब तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, थ्री आ जाएगी। कैसे आएगी, इन जनरल देख लेंगे, वैसे एग्जांपल से तो हमें दिख रही है। एम एन को हमने थ्री लिखा तो थ्री का मल्टीपल है तो वैल्यू थ्री आ रही है। और अगर एन थ्री का गुणज नहीं है, एन थ्री का गुणज नहीं है, तो अगर एन थ्री का गुणज नहीं है बच्चों तो यहाँ से वैल्यू आती है जीरो। ये तो था, हमने एग्जाम्पल्स लेके देखे। इन जनरल कैसे प्रूफ करोगे, देखो यहाँ देखो इसको, यानी यहाँ इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन की पावर एन है तो ये तो हमेशा वन ही रहेगा, वन की पावर एन है ये तो हमेशा वन रहेगा, और यहाँ क्या आ गया, वन की पावर एन, और ये हो गया ओमेगा की power n plus omega square की पावर एन। इसको इन जनरल प्रूफ करना है हमें, क्योंकि ये तो ठीक है हमने एग्जाम्पल से दिखा दिया कि अगर एन आपका थ्री का गुणज है देन तो इसकी value one plus one plus one होगी तो थ्री हो जाएगी, और एन अगर थ्री का गुणज नहीं है तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है। इसकी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है। तो इसको कैसे प्रूफ करोगे, इन जनरल प्रूफ करना है हमें। क्या करना है, इन जनरल प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे, हाँ जी कैसे प्रूफ करोगे इसको, तो सबसे पहले हम यहाँ पे दो केस बना लेंगे। क्या, केस फर्स्ट, जब n है वो थ्री का गुणज है यानी थ्री का मल्टीपल है, ये लिख लेंगे। जब n थ्री का मल्टीपल है तो यहाँ से देखो one to the power n plus omega की पावर n प्लस ओमेगा की पावर टू एन। तो जब n की value three N three M लिखेंगे तो क्या आएगा, one to the power three m plus omega की पावर थ्री एम और प्लस ओमेगा की power six m plus omega की पावर सिक्स एम। तो देखो यहाँ ओमेगा क्या है, थ्री के मल्टीपल में है, और ओमेगा जब भी थ्री के मल्टीपल में होती है तो उसकी वैल्यू वन होती है। तो ये आ गया one plus one plus one. तो इन जनरल ये वैल्यू क्या आती है, थ्री आ जाती है। इन जनरल ये वैल्यू क्या आ जाती है, थ्री एल।
ठीक है? अब हमारे पास सेकंड कि जब वो थ्री का मल्टीपल ना हो, ये तो ये तो मैंने एग्जांपल दिया था, ये इन जनरल हो गया कि जब n है वो थ्री का गुणज है तो इन जनरल हमने क्या लिखा ये थ्री आएगा। ठीक है? ये याद रख सकते हैं। फिर कि अगर ये थ्री का मल्टीपल नहीं है n, यानी n है वो थ्री का गुणज ना हो तो क्या करेंगे? के सेकंड क्या होगा? N three का गुणज नहीं है, तब क्या करेंगे? तो अगर n three का गुणज नहीं है बच्चों तो इसका मतलब वो थ्री का मल्टीपल में नहीं लिख सकते उसको। तो यानी n है वो क्या होगा? या तो थ्री एम प्लस वन होगा, या फिर n है वो थ्री एम प्लस टू होगा। जैसे थ्री एम प्लस थ्री करेंगे, वापस थ्री का गुणज आ जाएगा। तो या तो वो क्या होगा, थ्री एम प्लस वन या थ्री एम प्लस टू होगा। तो अब ये दोनों केस में देख लेते हैं कि अगर n मेरा थ्री एम प्लस वन हो तो यह हो जाएगा वन की पावर यहाँ से three m plus one plus omega की power three m plus one plus omega की पावर, सॉरी, ओमेगा की power two into three m plus one, ये लिख देंगे। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, यानी इसमें क्या कर रहा हूं मैं, n को थ्री का गुणज नहीं है तो या तो n three m plus one होगा या फिर n है वो थ्री एम प्लस टू हो जाएगा। तो मैं पहले लेके चल रहा हूं जब वो three n plus three m plus one है, तो इसमें इस n की जगह वैल्यू रखी मैंने थ्री एम प्लस वन, तो ये तो वन देगा प्लस ओमेगा की, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ओमेगा की power three m plus into में ओमेगा, और इसको लिख सकते हैं ओमेगा की पावर सिक्स एम इंटू में ओमेगा स्क्वायर, ये लिख सकते हैं। और ओमेगा की पावर थ्री का मल्टीपल में है तो वो वैल्यू वन देते हैं, तो ये वन हो जाएगा। तो यहाँ पे पावर अगर थ्री का मल्टीपल है तो वन देगा, तो ये ओमेगा हो गया। यहाँ पावर थ्री का मल्टीपल है तो ये भी वन देगा, तो ये ओमेगा स्क्वायर हो गया। तो ये वैल्यू किसके इक्वल होगी, one plus omega plus omega square, ये वैल्यू होती है जीरो। तो जब हमारे पास एन थ्री का गुणज नहीं है और वो three m plus one type का है तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है। अब नेक्स्ट क्या बचा कि या फिर एन क्या हो सकता है, थ्री एम प्लस टू हो सकता है, तो ये भी रख के देख लेते हैं, ये भी रख के देख लेते हैं। <coughs> ये वैसे आप ध्यान भी रख सकते हो या प्रूफ भी कर सकते हो, मान लो अगर एग्जाम में भूल जाते हैं तो यहाँ पे अब एन जब क्या हो, थ्री एम प्लस टू हो, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, वन की पावर एन, यहाँ से ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन, इसकी वैल्यू रखेंगे तो वन की power three m plus two plus omega की power three m plus two, और ये हो जाएगा प्लस ओमेगा की power Two into three m plus two, ये लिख देंगे। ठीक है? अब देखो इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये वन हो गया, प्लस ओमेगा की पावर थ्री एम है, ये वन दे देगा तो ये ओमेगा स्क्वायर बच गया। और यहाँ से इसको हम लिख सकते हैं ओमेगा की पावर सिक्स एम, वो वन दे देगा, और फिर ओमेगा की पावर फोर रहेगा तो ओमेगा की पावर फोर है तो इसको हम लिख सकते हैं ओमेगा। याद है ना इसको अलग अलग लिखें, देखो ये वन हो गया प्लस ओमेगा की power three m into omega square लिख लो इसको, प्लस ओमेगा की power six m into omega की पावर फोर, ये लिख सकते हैं इसको। ये हो गया यहाँ पे वन प्लस ओमेगा की पावर थ्री एम वन हो गया, omega square plus six m है पावर तो ये वन हो गया, तो ओमेगा की पावर फोर, और ओमेगा की पावर फोर किसके इक्वल होता है, ओमेगा के, तो ये one plus omega square plus omega वापस ज़ीरो हो गया। इसका मतलब जनरल प्रूफ हो गया कि नहीं हो गया कि अगर आपको वन की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन फाइंड करना है तो अगर एन थ्री का गुणज है तो वैल्यू थ्री आ जाएगी, और अगर एन थ्री का गुणज नहीं है तो इसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो आएगी, इसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो आएगी। हमने इसको प्रूफ कर लिया, जनरल प्रूफ। तो ये आपका पास इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो आप ध्यान रख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो आप ध्यान रख सकते हैं। समझ आ रहा है सबको? ठीक है, तो ये इसका प्रूफ था, आप जैसे भी ध्यान रखना चाहें रख सकते हैं या जनरल प्रूफ कर सकते हैं। सबसे मेन आपको पता होना चाहिए one plus omega plus omega square equals to zero होता है, omega cube equals to one होता है, और ओमेगा की कोई भी पावर थ्री के मल्टीपल में है तो वो वैल्यू हमेशा वन आती है। और ओमेगा की पावर है वो three m plus one type में है तो वो ओमेगा आता है, और थ्री एम प्लस टू है तो वो ओमेगा स्क्वायर आता है। या फिर हम कहें ओमेगा की अगर तीन क्रमागत घातों का योग है वो भी हमेशा शून्य आता है। ठीक है, ये चीजें थी हमारे पास जो हमें ध्यान रखनी है। ठीक है, तो इनको लिखें, फिर कुछ और रिजल्ट बनाते हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं। क्वेश्चन बहुत आसान आते हैं, दस सेकंड बीस सेकंड में एक क्वेश्चन हो जाता है अगर हमें दिमाग लगाया तो, और अगर ऐसे सोल्व करने लगे तो हो सकता है वो क्वेश्चन गलत भी हो जाए। तो उन पे क्वेश्चंस पे आएँगे अपन, पहले इनकी कुछ गुणधर्म या जो भी अपने प्रॉपर्टीज हैं वो इकट्ठी कर लेते हैं एक साथ, ताकि उनको यूज करना कैसे है वो बाद में क्वेश्चंस पे ट्राई करके हम देख सकते हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे पास कुछ गुणधर्म। तो नेक्स्ट लिखें इसमें और प्रॉपर्टीज जो हैं <coughs> कि one plus omega square minus omega into में one plus omega one तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो भी आप नंबर चल रहा है उसमें डाल लें कि one plus omega square minus omega into में one plus omega minus omega square की वैल्यू क्या आएगी। ठीक है, बताएँ। देखो इसमें हम वन, हमें पता है, हम जानते हैं कि one plus omega plus omega square equal, ये हम जानते हैं। तो यहाँ वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू अगर मैं रखूँ तो माइनस ओमेगा आएगी। तो यहाँ इस ब्रैकेट में मैं वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू रख देता हूँ माइनस ओमेगा, तो ये बनेगा माइनस ओमेगा माइनस ओमेगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू माइनस ओमेगा हो जाएगी, वो मैंने यहाँ पे पुट कर दी। यहाँ देखें, ये हमारे पास क्या है, one plus omega minus omega square है। तो यहाँ वन प्लस ओमेगा की वैल्यू अगर रखनी है तो माइनस ओमेगा स्क्वायर आ जाएगी, तो वो रख देते हैं minus omega square minus omega square, no doubt. ठीक है, इसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे माइनस टू ओमेगा और इनटू में ये हो गया माइनस का टू ओमेगा स्क्वायर, तो ये बन गया माइनस माइनस प्लस यानी four omega cube, four omega cube, ये बन गया फोर। तो यानी इसकी वैल्यू क्या आ गई, one plus omega square minus omega into में one plus omega minus omega square की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। तो ये इस टाइप से एग्जाम में प्रॉपर्टीज कई बार पूछ ली जाती हैं, तो इसको आप लिख सकते हैं। तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, फोर। इसकी वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। लिखें इसको। अब कई बार हमें इसकी वैल्यू पूछी जाती है कि ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन की वैल्यू क्या आएगी, ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन। तो ये हम लिख सकते हैं, जैसे अभी हमने क्या लिखा था कि वन प्लस वन की पावर एन यानी वन ही हो गया था, तो वन प्लस ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन है, वो थ्री होता है जब थ्री का गुणज है और जीरो होता है जब वो थ्री का गुणज नहीं है। ये भी रिजल्ट बनाया था हमने। इसकी वैल्यू क्या होती है, थ्री, कब, जब वो एन है वो थ्री का गुणज हो, और अगर एन थ्री का गुणज नहीं है तो वैल्यू जीरो आती है, ये हमें पता है। तो अगर मैं यहाँ से बनाऊं कि ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन फाइंड करना है तो ये माइनस वन आएगा, तो यानी अगर थ्री है तो इसमें से माइनस वन हो जाएगा और जीरो में से माइनस वन हो जाएगा। कब, जब एन थ्री का गुणज है तो थ्री माइनस वन, जब एन थ्री का गुणज नहीं है तो जीरो माइनस वन। तो वैल्यू क्या आ गई, इसको भी एक नया रिजल्ट बना सकते हो, वैसे वही है, टू आएगी वैल्यू कब, जब एन थ्री का गुणज है, वही रिजल्ट है, कोई नया नहीं है। और यहाँ पे माइनस वन बनेगा जब थ्री एन का गुणज नहीं है, एन का गुणज नहीं है।
ठीक है? तो ये एक नया रिज़ल्ट के तौर पे या उसी से हमने फाइंड किया है। ये थ्री थी वैल्यू ज़ीरो थी, इस वन को उधर भेज दो तो ये वैल्यू इसकी आ जाएगी। ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन ठीक है? लिख लो इसको। फिर नेक्स्ट रिज़ल्ट लिखें। नेक्स्ट रिज़ल्ट लिखें। हर एक टॉपिक के कुछ की पॉइंट्स होते हैं जो हमें ध्यान रखने होते हैं, बाकी सारे क्वेश्चन उन्हीं से होते रहते हैं। तो इसके की पॉइंट्स मैंने बताए कि one plus omega plus omega square है वो ज़ीरो होता है, ओमेगा क्यूब है वो वन होता है, ओमेगा की पावर अगर थ्री के मल्टीपल में है तो हमेशा वन देता है, और three m plus one type में है और three m plus two type में है तो उनकी वैल्यू बस उन्हीं से सारी प्रॉपर्टीज़ आप फाइंड कर रहे हो, अपने आप सोल्व हो जा रही है, ठीक है। तो नेक्स्ट एक क्वेश्चन लिख लेते हैं, लिखो कि क्वेश्चन है हमारे पास minus one by two plus under root three by two iota की power two hundred plus minus one by two minus under root three by two iota, इसकी वैल्यू क्या है? ऑप्शन ए है ज़ीरो, ऑप्शन बी जो है वन, ऑप्शन सी है वो माइनस वन, ऑप्शन डी है वो टू। ये लिखें। कई बार इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो हमें पता है ये क्या है, ओमेगा, ओमेगा की पावर टू, तो ये वैल्यू क्या आती है? अब देखो अभी हमने लिखा था ना ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन, ये तो एन क्या है यहाँ पे, इसकी वैल्यू हमें पता है कब आई, टू आई, कब जब एन थ्री का गुणज था, और माइनस वन आई जब एन गुणज नहीं है, अभी हमने लिखा। और यहाँ एन की वैल्यू क्या है, इसको कंपेयर करेंगे तो टू हंड्रेड है, और टू हंड्रेड होता है वो थ्री का गुणज नहीं होता है, टू हंड्रेड है वो थ्री का गुणज नहीं है, और अगर वो थ्री का गुणज नहीं है तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन, तो आंसर सी। ये जो वैल्यू लिखी है वो यही तो लिखी है, ओमेगा की पावर एन, ओमेगा की पावर टू एन, इसी की वैल्यू पूछी है इसने, और एन की वैल्यू क्या होगी अब यहाँ टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड अगर थ्री का मल्टीपल होता देन तो इसकी वैल्यू क्या आती टू, और मल्टीपल नहीं है इसलिए माइनस वन, तो ये वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। तो इस टाइप से क्वेश्चन बना सकता है, तो आप डायरेक्ट ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है।
तो ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं, इनको काम में लेना में आना चाहिए, कैसे अप्लाई करते हैं इनको, है ना? तो नेक्स्ट कुछ प्रॉपर्टीज़ और हैं, वो ऐड करते हैं। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिखो कि one plus omega, one plus omega minus omega square की power n plus one minus omega plus omega square की पावर एन की वैल्यू क्या आएगी? ये फाइंड करें सभी। हाँ जी, इसकी वैल्यू बताएँ अभी। आसान सा क्वेश्चन दिया मैंने, अभी मैंने सॉल्व किया था कि one plus omega minus omega square, तो इसको क्या लिख सकते हैं? मैंने अभी कहा था कि one plus omega plus omega square ये ज़ीरो होता है, तो वन प्लस ओमेगा की वैल्यू हमें पता है क्या होती है, माइनस ओमेगा स्क्वायर, और वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू होती है, रखो इसमें, अगर हम इसमें रखेंगे वन प्लस ओमेगा तो ये बनेगा माइनस का ओमेगा स्क्वायर माइनस का ओमेगा स्क्वायर की पावर एन प्लस, यहाँ देखो वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू रख देंगे माइनस ओमेगा, तो ये आ जाएगा माइनस ओमेगा माइनस ओमेगा की पावर एन, ये लिख सकते हैं। ये हो जाएगा माइनस ओमेगा या माइनस का टू ओमेगा स्क्वायर की पावर एन और प्लस में माइनस टू ओमेगा की पावर एन, ये लिख सकते हैं। यहाँ से मैं कॉमन लेना चाहूँ तो माइनस वन की पावर एन कॉमन ले लेंगे, और यहाँ से ये क्या बन जाएगा माइनस वन की पावर एन और टू की पावर एन और ओमेगा की पावर टू एन, ये बन जाएगा। और ये देखो पूरे में से कॉमन आ जाएगा, तो इसको मैं ये लिख सकता हूँ ओमेगा की पावर टू एन प्लस यहाँ माइनस वन की पावर एन है वो मैंने कॉमन ले लिया, टू की पावर एन भी आएगा वो भी कॉमन ले लिया, तो ये बनेगा ओमेगा की पावर एन। अभी हमने देखा था ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन है, इसकी वैल्यू क्या होती है, अगर एन थ्री का गुणज है देन टू होती है, और अगर एन थ्री का गुणज नहीं है देन इसकी वैल्यू माइनस वन होती है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, देखो इसकी जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, एन थ्री का गुणज हो, अगर एन थ्री का गुणज हो तो यहाँ पे देखो वैल्यू क्या आती है इसकी टू, तो ये वैल्यू टू हो जाएगी, और ये वैल्यू टू रखेंगे तो ये क्या बन जाएगी माइनस वन की पावर टू की पावर एन तो पहले से है, इंटू में टू आएगा तो एन प्लस वन हो जाएगा। कब है ये, जब एन थ्री का गुणज है। अगर एन थ्री का गुणज नहीं है, एन थ्री का गुणज नहीं है। तो अगर एन थ्री का गुणज नहीं है तो बच्चों इसको क्या लिख सकते हैं? देखो माइनस वन की power n into two n है और यहाँ इसकी वैल्यू क्या होती है? फिर माइनस वन होती है, अभी लिखा था हमने। तो माइनस वन यहाँ रखेंगे तो माइनस वन की पावर एन पहले से है और इंटू में माइनस वन है तो माइनस वन की पावर एन प्लस वन हो जाएगी। तो ये माइनस की power n plus one into में टू की पावर एन बन जाएगी। तो ये एक नया रिज़ल्ट आ गया। इसकी वैल्यू क्या आएगी? माइनस वन की पावर, सॉरी, ये माइनस वन की पावर एन इंटू में टू की पावर एन प्लस वन, कब? जब एन थ्री का गुणज है, और जब एन थ्री का गुणज नहीं है तो माइनस वन की power n plus one into two की पावर एन हो जाएगा। ठीक है? तो ये रिजल्ट्स भी हैं और वैसे ये प्रूफ करना ज़्यादा आसान है याद रखने की बजाय, क्योंकि डायरेक्ट वैल्यू रखो देन इसको प्रूफ कर सकते हो। कि ये प्रॉपर्टी याद नहीं रहेंगी, आप याद करने की कोशिश ना करें, इसलिए मैं इनके प्रूफ बता रहा हूँ ताकि आप इस टाइप के एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं तो देन आप उनको सोल्व कर सकते हैं। ठीक है? और की पॉइंट जो बता रखे हैं वो यूज़ कर रहा हूँ, उसमें नया कुछ अपन यूज़ भी नहीं कर रहे हैं, उन्हीं से हम सारी प्रॉपर्टीज़ डेवलप कर रहे हैं, उन्हीं रिजल्ट्स को यूज़ करके। ठीक है? तो कुछ और रिजल्ट्स लिखते हैं इनके बाद। तो पहले सारी प्रॉपर्टीज़ लिख लेते हैं जितनी भी बनती हैं अपन से, उसके बाद हम इस पे बेस्ड जो भी क्वेश्चंस आए हुए एग्ज़ाम में उनको सिंप्लीफाई करते हैं। लिखें, कुछ प्रॉपर्टीज़ और हैं, इसको क्वेश्चन टाइप में भी लिख सकते हो आप कि यदि यदि ओमेगा यदि ओमेगा इकाई का एक समिश्र घनमूल है, यदि ओमेगा ओमेगा इकाई का एक समिश्र घनमूल है, एक इकाई का समिश्र घनमूल है, तब हमें वैल्यू फाइंड करनी है first a plus b omega plus c omega square upon b plus c omega plus a omega square की वैल्यू। सेकंड हमें फाइंड करना है a plus b omega plus c omega square upon c plus a omega plus b omega square. और जो थर्ड है वो इनके सम की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी a plus b omega plus c omega square upon b plus c omega plus a omega square और प्लस में ये ऐड कर दो a plus b omega plus c omega square upon यह आ जाएगा c plus a omega plus b omega square. इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है? यानी जो ओमेगा है वो इकाई का एक समिश्र घनमूल है, तब इनकी वैल्यू फाइंड करें। तीन आपके पास क्वेश्चंस दिए हुए और ये एग्ज़ाम में पूछे गए आपकी सीट में क्वेश्चन भी इस टाइप का, वो करेंगे तब उसमें आइडिया आ जाएगा। हाँ जी, कैसे करोगे? फ़र्स्ट ट्राई करो पहले। फ़र्स्ट क्वेश्चन ट्राई करें। <coughs> समझ आ रहा है सबको? जैसे फ़र्स्ट है, अगर इसके अंदर हम ओमेगा का मल्टीप्लाई करें ऊपर नीचे तो ओमेगा से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या बन जाएगा देखो, ए ओमेगा प्लस, या हम एक काम करें, इसमें इसको रहने दें a plus b omega plus c omega square, ठीक है, और इसको ओमेगा से मल्टीप्लाई करना है तो इसको ऐसे ही रख लेते हैं इनटू में ओमेगा अपॉन जो डिनोमिनेटर है उसमें अगर हम ओमेगा को अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो क्या बनेगा, बी ओमेगा, अगर ओमेगा का मल्टीप्लाई करेंगे तो b omega plus c omega square, c omega square और plus a omega cube, plus a omega cube. और बच्चों हमें पता है ओमेगा क्यूब की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, तो ये बन गया a plus b omega plus c omega square. तो ये जो वैल्यू है वो इसके इक्वल आ गई, तो ये इससे कैंसिल हो गया, ठीक है। ये ओमेगा क्यूब है, ये वन बन जाएगा, तो a plus b omega plus c omega square ही तो बन रहा है, यानी ये जो सिंप्लीफाई किया तो ये किसके इक्वल आ गया, ओमेगा के इक्वल। तो जो फर्स्ट है a plus b omega plus c omega square upon b plus c omega plus a omega square की वैल्यू क्या आ गई, ओमेगा। क्या आ गई इसकी वैल्यू, ओमेगा। कर सकते हैं इसको, इसकी वैल्यू क्या आ गई, ओमेगा, ठीक है। अब हम इसकी बात करें सेकंड की, तो इसकी वैल्यू ओमेगा आ गई। इसकी वैल्यू कैसे फाइंड करें, इसमें मैं ओमेगा स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ। जो सेकंड है इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, ओमेगा स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया मैंने। तो अगर इसको हम ओमेगा स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा, देखो सेम वही a plus b omega plus c omega square ऐसे रहने देते हैं, इनटू में ओमेगा स्क्वायर है, ठीक है। और नीचे ओमेगा स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो तो अपॉन यहाँ क्या बनेगा देखो, सी ओमेगा स्क्वायर, तो c omega square plus a omega, पहले से ओमेगा स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो a omega cube, a omega cube plus b omega square.
plus B omega की पावर फोर, सॉरी ओमेगा की पावर फोर, ये बन गया। इसको और सिंप्लीफाई करेंगे, देखो A plus B omega plus C omega square और ये ओमेगा स्क्वायर हो गया, ठीक है, ये ओमेगा स्क्वायर हो गया। अब देखो इसी में अपन इसको क्या लिख सकते हैं, नीचे वाले को सिंप्लीफाई करो, C omega square A omega cube यानी ए वन बन गया plus A plus B omega की पावर फोर क्या होता है, ओमेगा होता है, तो ये बन गया B into omega, B into omega, तो ये देखो ये कैंसिल हो गया, तो ये ओमेगा स्क्वायर के इक्वल आ गया। तो ये वैल्यू क्या आ गई, ओमेगा स्क्वायर के इक्वल। तो जो फर्स्ट आपको क्वेश्चन दिया था कि a plus B omega plus C omega square upon B plus C omega plus A omega square की वैल्यू आ गई ओमेगा, ये हमने फाइंड कर लिया। तो सेकंड है a plus B omega plus C omega square upon C plus A omega plus B omega square की वैल्यू क्या आई हमारे पास, ओमेगा स्क्वायर। अगर ये दोनों वैल्यू इसमें रख देते हैं लास्ट वाले में <coughs> तो इसकी वैल्यू क्या है, ओमेगा, तो इसकी वैल्यू स्क्वायर, और ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर किसके इक्वल होता है, माइनस वन के, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन आ गई, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन कैसे सोल्व कर सकते हैं, थोड़ा आइडिया रखें ताकि अगर एग्जाम में पूछा जाए तो अपन तुरंत कर पाए। इसमें ओमेगा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, ओमेगा स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, देन ये ओमेगा वैल्यू आई, ये ओमेगा स्क्वायर, फिर इन दोनों को सम करेंगे तो इसकी वैल्यू ओमेगा रख दी मैंने, इसकी वैल्यू ओमेगा स्क्वायर रख दी, तो ये माइनस वन के इक्वल आ गया, ठीक है। तो इसको लिखें, उतारें सभी, फिर नेक्स्ट प्रॉपर्टीज लिखते हैं कुछ। हाँ भाई लिख लिया सबने?
तो ये सारी प्रॉपर्टीज हमें रखनी है, इन्हीं पे बेस्ड क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। हाँ जी, अभी हमने एक सोल्व किया था क्वेश्चन कि one minus omega plus omega square into में one plus omega minus omega square की वैल्यू क्या फोर आती है, यानी two to the power two, याद है? यहाँ वन प्लस ओमेगा स्क्वायर को हमने माइनस ओमेगा रिप्लेस किया था और यहाँ वन प्लस ओमेगा को माइनस ओमेगा स्क्वायर रिप्लेस करेंगे, देन सिंप्लीफाई करते हैं तो two to the power two या फोर आ जाती है। तो अगर यहीं से मैं पूछा जाए कि one minus omega plus omega square into में one minus omega square plus omega की पावर फोर इंटू में वन माइनस ओमेगा की पावर फोर प्लस ओमेगा की पावर एट इंटू में वन माइनस ओमेगा की पावर एट प्लस ओमेगा की पावर सिक्सटीन, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी? ये हमने फाइंड किया था अभी, two to the power two यानी फोर आती है, पीछे आपने प्रॉपर्टी लिखी थी, इसकी वैल्यू क्या आएगी चेक करें। अब देखो वन प्लस ओमेगा स्क्वायर है, अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करता हूँ, इसकी वैल्यू में फाइंड करनी है, तो देखो यहीं लिख लेते हैं इसको, यहाँ वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू मैं रख देता हूँ माइनस ओमेगा, तो ये माइनस ओमेगा माइनस ओमेगा, ये देखिए यहाँ हमें पता है वन ओमेगा की पावर फोर है, तो ओमेगा की पावर फोर है वो ओमेगा बनता है, और वन प्लस ओमेगा क्या बन जाता है माइनस ओमेगा स्क्वायर, तो इसको लिख सकता हूँ माइनस ओमेगा, ये ठीक है। यहाँ पे मेरे को पता है इसको मैं लिख सकता हूँ वन माइनस ओमेगा की पावर फोर है, उसको मैं लिखूँगा माइनस ओमेगा, और ओमेगा की पावर एट दिया हुआ है तो ये ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू है, तो ये हो गया प्लस का ओमेगा स्क्वायर, ये आ गया। और यहाँ इसको लिखेंगे वन, और ये आ गया माइनस ओमेगा की पावर एट है तो ये माइनस का ओमेगा स्क्वायर है, और ओमेगा की पावर सिक्सटीन है तो ये ओमेगा है, प्लस का ओमेगा। तो आप एक चीज देखें यहाँ पे, ये जो आपके पास यहाँ पे, हाँ ये वैल्यू हमने फाइंड की हुई है, तो जो आपके पास हमने जो अभी यहाँ पे दो टप्पल लिखे हुए हैं, ठीक है, दो वैल्यू लिखी है यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इसके चार पद लिख दिए, तो जब ये चार पद लिखे हुए हैं इनमें से ये और ये मिलके यही बन रहा है, यानी ये जो फर्स्ट पद है one minus omega plus omega square है, सेकंड पद जो है हमारे पास one minus omega square plus omega ही तो बन रहा है ये, तो यानी ये है दोनों, इन दोनों टपल्स के इक्वल ही है, यानी ये दोनों संख्याएँ दोनों सेम है। फिर जो मैं दो पद और ऐड कर रहा हूं, वापस वो दोनों पद यही टपल बन रहे हैं, यही पेयर बन रहे हैं दोनों के दोनों। अगर मैं इसमें दो पद और ऐड करता हूं तब भी वो दोनों यही बनेंगे, और मेरे को पता है कि ये दो पद मिलके, ये दोनों पद मिलके टू की पावर टू देते हैं, ये दोनों पद मिलके टू की पावर टू देंगे, ये टू की पावर टू है, ये टू की पावर टू है, तो यानी इसको सोल्व कर रहे हैं तो ये आ रहा है टू की पावर टू इंटू टू की पावर टू, ये आ रहा है टू की पावर फोर।
टू की पावर फोर यानी टू की पावर फोर का मतलब सिक्सटीन हो गया तो इसकी वैल्यू क्या आएगी? सिक्सटीन आ जाएगी। अब ऐसे ही मैं अगर मान लो ये जो पद मेरे पास है one minus omega plus omega square और one minus omega square plus omega की पावर फोर, फिर मैं लिखता वन माइनस ओमेगा की पावर फोर प्लस ओमेगा की पावर एट और वन माइनस ओमेगा की पावर एट प्लस ओमेगा की पावर सिक्सटीन और सो ऑन। ऐसे ही अगर मैं टू एन पद लिख देता, टू एन पद होंगे तो हमें पता है दो पद मिलके टू की पावर टू देंगे, दो पद मिलके टू की पावर टू दे रहे हैं, यहाँ से दो पद मिलके टू की पावर टू दे रहे हैं, तो अगर टोटल मेरे पास टू एन पद हैं, अगर टोटल मेरे पास टू एन पद हैं तो ये टोटल वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों? सॉरी, ये लिख लिया मैंने। तो अगर ये हमारे पास, अगर इसके गुणनखंड लिखे अपन, मान लो ये मैंने कितने गुणनखंड करे यहाँ पे, ये इसी के दो गुणनखंड हैं, इसमें ये वैल्यू इसी के इक्वल आ रही है, यहाँ चार गुणनखंड हो गए, दो और दो, कितने गुणनखंड हो गए? चार गुणनखंड है। तो अगर यहाँ टू एन गुणनखंड करें इनके, टू एन गुणनखंड, तो टू एन गुणनखंड करेंगे तो ये क्या आ जाएँगे? टू की पावर टू एन, ये वैल्यू क्या आ जाएगी? टू की पावर टू एन। अब एन अगर वन रखता हूं तो एन वन रखने का मतलब क्या हो गया? दो गुणनखंड है, तो दो गुणनखंड की वैल्यू फोर होती है, ये रही। फिर एन को अगर मान लो मैं टू रखता हूं तो फोर गुणनखंड है, फोर का मतलब अभी हमने लिखे थे ये चार हो गए, तो इन चार गुणनखंड की वैल्यू आनी चाहिए टू की पावर फोर, बिल्कुल आ रही है। ऐसे ही फिर हम एन की वैल्यू थ्री रखेंगे, छह गुणनखंड हो जाएंगे, इन दो और ऐड हो जाएंगे, तो टू की पावर यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो एन की वैल्यू थ्री रख देंगे तो टू की पावर सिक्स उसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरीके से ये कुछ गुणधर्म है इकाई के घनमूल के जो हमें ध्यान रखने हैं, ठीक है, इकाई के घनमूल है। तो ये पूछे जाते हैं कई बार एग्जाम में, जो आपको ध्यान रखना है। ये समझ आ गया होगा सबको। अगर ऐसे समझ नहीं आए तो आप इनको पहले लिखें, इसको सिंप्लीफाई हमने पहले कर ही लिया, इन चार पद को करें, फिर छह पद को करें, देन हमें टू एन गुणनखंड है तो टू की पावर टू एन इसकी वैल्यू आ जाएगी, यानी दो की वैल्यू है वो टू की पावर टू आती है, दो फिर ऐड करते हो टू की पावर टू आती है, तो टू एन गुणनखंड ऐड करोगे तो टू की पावर टू एन आ जाएगी, ठीक है। तो ये इन जनरल बनाने के लिए लिखा हुआ है, बाकी आप इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थे कुछ गुणधर्म इकाई के घनमूल के गुणधर्म।
यानी जो दो टपल हैं, दो गुणनखंड है, उनकी वैल्यू टू की पावर टू है। फिर चार गुणनखंड करोगे, टू की पावर टू इंटू टू हो जाएगी। फिर छह गुणनखंड करोगे, है ना? तो इस तरीके से दो गुणनखंड की वैल्यू टू की पावर टू है। तो अगर टू एन गुणनखंड है तो टू की पावर टू एन है, वो उसकी वैल्यू हो जाएगी। ठीक है बच्चों? हाँ जी। नेक्स्ट कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो आप लिख सकते हैं, फिर हम इनके क्वेश्चंस पे आते हैं। सबसे पहले हमने इकाई के गुणधर्म जब फाइंड किए तो यानी कि वन की power one by three equals to हमने एक्स माना था तो यहाँ से हमने x cube equals to one लिखा then x cube minus one equals to zero फिर यहाँ से हम लिख सकते हैं एक्स माइनस वन और फिर x square plus x plus one equals to zero और हमें पता है इसके जो गुणनखंड आए वो जो आए मूल, वो x minus one x minus omega और एक्स माइनस ओमेगा ने फाइंड किए थे। ठीक है? तो अगर मैं यहाँ पे x cube plus one equals to zero लिखता हूँ, x cube plus one equals to zero लिखते हैं तो x cube plus one equals to zero लिखेंगे तो इसके गुणनखंड क्या होंगे? X plus one x plus one और यहाँ से क्या बन जाएगा ये? X square minus x plus one ये बन जाएगा और इसके जो गुणनखंड आते हैं एक्स प्लस वन और ये आ जाएगा एक्स प्लस ओमेगा और ये आ जाएगा एक्स प्लस ओमेगा स्क्वायर ये आप चेक कर सकते हैं, इसको डायरेक्ट वो मल्टीप्लाई करके देख लेना, ये इसके गुणनखंड आ जाएँगे। तो ये x cube plus one equal to zero हो देन इसके एक्स प्लस वन इंटू में x square minus x plus one तो ये वैल्यू जो आती है वो इसके जो रूप गुणनखंड आएँगे वो minus one minus omega minus omega square आ जाएँगे। Minus one minus omega minus omega square आ जाएँगे, इसको भी आप लिख सकते हैं एक्स क्यूब प्लस वन क्या आ जाएगा? एक्स क्यूब प्लस वन क्योंकि इसको देख लेना आप, जो हमारे पास जो ये x square minus x plus one है ना, इसके आप रूट फाइंड करोगे तो ये आएँगे एक्स प्लस ओमेगा और ये एक्स प्लस ओमेगा स्क्वायर ये आप चेक कर सकते हैं तो इसलिए हम ये लिख सकते हैं। तो ये बेसिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो आप डायरेक्ट ध्यान रखें। इसके बाद तो ये कुछ गुणधर्म थे जो आप डायरेक्ट भी ध्यान रख सकते हैं। तो x cube minus one equals to zero then x cube plus one equals to zero है तो इसके रूट जो आएँगे minus one minus omega minus omega square ठीक है? अब नेक्स्ट कुछ प्रॉपर्टीज़ लिखें। अगर हमारे पास a square plus a b plus b square लिखा है तो इसको हम लिख सकते हैं ए माइनस बी ओमेगा और a minus b omega square चेक कर लें आप इसको। इनको आपस में मल्टीप्लाई करके इसको वेरीफाई कर लेना। A square plus A B plus B square है वो A minus B omega into में A minus B omega square के इक्वल लिखा जाता है। ठीक है? ऐसे ही अगर यहाँ A square minus A B plus B square होता तो ये लिखा जाएगा ए प्लस बी ओमेगा और यहाँ A plus B omega square. ये गुणधर्म में लिख लेना दो, काम आ सकते हैं कई बार। ठीक है? और इन्हीं की, इन्हीं पे based upon A cube minus B cube लिख सकते हैं और A cube plus B cube लिख सकते हैं। तो A cube minus B cube लिखोगे तो इसके रूट आएँगे A minus B A minus B omega और A minus B omega square. हम यहाँ से A cube plus B cube लिखना चाहें तो ए प्लस बी और ए प्लस बी ओमेगा और A plus B omega square. तो ये कुछ गुण है, ठीक है। तो ये इसकी थ्योरी कंप्लीट हो गई है कि किसी भी इकाई के घनमूल कैसे फाइंड करते हैं और उनके जो गुणधर्म है वो आपको ध्यान रखने हैं। तो मैंने आपको बताया इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है। सबसे पहले इसके इकाई घनमूल कौन से हैं, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर। फिर इनका ध्रुवीय रूप लिखना आना चाहिए, इनकी वैल्यू पता होना चाहिए। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद मैंने बताया one plus omega plus omega square equals to zero, ये प्रॉपर्टी पता होना चाहिए, और omega cube equals to one होता है। फिर हमने देखा ओमेगा की पावर कोई भी थ्री की मल्टीपल में है तो उसकी वैल्यू हमेशा वन आती है, और ओमेगा की पावर थ्री के मल्टीपल प्लस वन है देन ओमेगा, और ओमेगा की पावर थ्री की मल्टीपल में प्लस टू है देन ओमेगा स्क्वायर आ जाता है, वो फाइंड कर सकते हैं। फिर ओमेगा की अगर तीन क्रमागत घातें हैं उनका सम है वो शून्य होता है, ये हमने देख लिया था। बाकी जितनी भी प्रॉपर्टीज हमने लिखी हैं वो उन्हीं से डराइव हो रही हैं। ये इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन है जो हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो <clears throat> इनको मैं हटा देता हूं। अब इन पे बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो कर लेते हैं, कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टी आप रिकॉल करें और इसके बाद इन पे बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो करेंगे अपन, ठीक है। वो नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। ये सारी प्रॉपर्टी आप रिवाइज करके आए ताकि अपन को ये अप्लाई करना सीख पाएंगे क्वेश्चंस पे, ठीक है। Thank you.